अच्छा जी question यह है कि जब आप किसी भी notebook के अंदर different models को outline करके या लिखके lay down करके not outline lay down करके उनको select करते हैं और उसमें से best model को आपने लेके जाना होता है आगे hyper parameter tuning करने के बाद तो आपके accuracy q fluctuate करती है पहली चीज़ यह इस code का मकसद भला क्या है यह जो code आपके पास best model selection का ह इसका मकसद है यह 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 आपके पास सारे के सारे models है आप best model को select करें with best hyper parameter which are tuned सही है यहां तक clear हो गया अब आपने आगे क्या करने है आगे आपने वो best model with those hyper parameter tuned आपने दुबारा से train करने है यह सिरफ selection के लिए है select हो गया आपका model वहाँ पे उसका काम खत्म हो गया then you have to train your model based on those best models parameter ठीक है फिर वो accuracy उतनी ही रहेगी जितनी आपकी start में आई है सही है अब होता क्या है यहां पे यह जितने भी आपने model यहां पे run की है for loop के साथ यहां पे ना तो आपके सारे के सारे parameter सेम रह रहे है ठीक है secondly क्या हो रहा है आपका जो data है वो different तरीके से आपके सामने रहे है यानिके cross validation accuracy आपके सामने आ रही है सो आप यहां पर क्या करेंगे उस model के best parameter select करने के बाद उस model को दुबारा से train करेंगे यानिके अगले code के अंदर सिर्फ xg boost को आप लगाएंगे सही है and then you can proceed with that one उससे क्या होगा वो आपके retain हो जाएगी information जिस यहां वहां पर होगी फिर आप xg boost के अंदर random state आप add कर देंगे कि यह वाली random state इसके parameters यहीं रहेंगे और कोई नहीं सिंपल सो इस तरीके से आपका model वहीं पर रहेगा secondly क्या होता है आप start में ही random seeding कर देते हैं जो TensorFlow और PyTorch के अंदर जाके हम सीखेंगे कि बिल्कुल start में आप random seeding करके बता देते हैं कि हमारी random seeding जो है वो 42 पे या 124 पे है तो वो ही random state क्या होता है reproducibility के लिए use होता है तो यहां पे सभी लोग एक छोटी से assignment अगर ले लें तो वो ज्यादा बेतर है कि हम reproducibility किस तरीके से ensure कर सकते हैं किसी भी machine learning algorithm के code की ठीक है उसको हम random seeding भी बोलते हैं या random states भी बोलते हैं तो अगर आप इस छोटी सी चीज़ को एक दफ़ा explore कर लेंगे it will help you hopefully आपका question answer हो गया जिशान भाई